Hello friends, आप सबका स्वागत है mehjabi ki kitchen में। आज मैं बना रही हूँ बहुत ही चटपटी kachchi aami ki sabji. Friends, आपको ये सब्जी बहुत पसंद आने वाली है जिस तरह से हम बना रहे हैं। फ्रेंड्स, ये बनाने का तरीका भी बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी आमी की सब्जी बन के तैयार होती है। आप इसे सहरी में या अचार में इसको सर्व कर सकते हैं, पराठे या रोटी के साथ। फ्रेंड्स, ये ये बहुत ही टेस्टी लगती है। फ्रेंड्स, आप इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए इसको बनाना शुरू कर लेते हैं। तो हमने आमी बनाने के लिए मैंने आमी ले लिया है 700 ग्राम और उतनी ही मैंने प्याज ली है। दोनों चीज़ों को मैंने बराबर ले लिया है और कट कर लिया है। आपको अगर आमी ज़्यादा ज़्यादा पसंद है और प्याज कम, तो आप प्याज की मात्रा कम रखें और आमी की ज़्यादा। अगर आमी कम पसंद है खटास, तो आप प्याज को ज़्यादा रखें, आमी कम। तो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, बना सकते हैं। तो इसकी सब्जी जो है बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स और बहुत आसान तरीका है। चलिए इसको बना लेते हैं। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में डाल दिया है आमी को। मैंने आमी को धो लिया था अच्छे से पहले और इसको डाल दिया है। पानी डाल देंगे इसमें, बॉईल करेंगे फ्रेंड्स। और बहुत ज़्यादा हमें बॉईल नहीं करना है, तो एक कन इसका खड़ा रहना चाहिए। तो इसमें नमक डालकर हम इसे बॉईल करने के लिए छोड़ देते हैं। तो देखिए हमारी यहाँ हमारी आमी अच्छे से बॉईल हो चुकी हैं, गल गए हैं ये और एकदम वैसे भी देखने में भी हमारी साबुत है, खिली खिली है, मैस नहीं हुई है। हमने इतना बॉईल रखा है इसको। तो चलिए अब इसको जो है हम छाननी में छान लेंगे, इसका पानी निकाल देते हैं। तो देखिए हमने इसका पानी निकाल दिया है अपनी आमी का और खट्टापन भी इसका निकल गया है, कम खट्टी हो जाएंगी। तो चलिए अब इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। मसाले के लिए मैंने कढ़ाई ले लिया और लिया है सरसों का तेल, गैस पे चढ़ा दिया है और मैंने दो टेबल स्पून भर के इसमें सरसों का तेल डाला है। सरसों के तेल में बहुत टेस्टी लगती है। और एक चम्मच जो है इसमें Kalonge डालेंगे। Kalonge से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है आमी के अंदर। तो यहाँ हमने अपनी प्याज को 700 ग्राम प्याज को हमने कट कर लिया था तो डाल दिया है। अब इसमें थोड़ी सी Hari mirch डालेंगे हम इसमें। तो आप चाहें तो इसे Hari mirch में ही बना सकते हैं, लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं करें, आप लाल मिर्च में भी बना सकते हैं। तो देखिए हमने इस तरह से हमने इसको भून लेंगे थोड़ी देर, प्याज और Hari mirch को तो चलाते हुए हम भून लेंगे हाई फ्लेम पर। तो फ्रेंड्स ये बहुत टेस्टी सब्जी लगती है आमी की। तो हमारे यहाँ तो बहुत पसंद आती है हमें, हमारे बच्चों को और मुझे भी पसंद है। तो आप इस तरह से ज़रूर बना के देखिएगा, आपको भी पसंद आई पसंद आएगी। तो ये हमारी प्याज भुन गई है, हम इसमें डाल देंगे पाउडर मसाले। यह मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है, Sof powder दो चम्मच डाला है, एक चम्मच मैंने Lal mirch powder डाल दिया है, एक चम्मच Dhanya powder और डालेंगे इसमें Haldi powder कलर के लिए, इसमें बहुत अच्छा कलर आने वाला है। एक चम्मच हमने इसमें डाला है। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें कोई पानी का इस्तेमाल नहीं करना है फ्रेंड्स, और इसको ऐसे ही पकाना है। तो हम इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे।
बिना पानी डाले। तो ये प्याज वैसे भी पानी छोड़ देती है, हमने इसमें नमक डाल दिया है तो अब थोड़ा मिक्स होके थोड़ा पानी हो गया है इसके अंदर। तो देखिए हमने इसको पका लिया है लो फ्लेम पे फ्रेंड्स, पाँच पाँच मिनट तक। तो देखिए हमारा जो मसाला है अच्छे से भुन गया है, इसने ऑयल भी छोड़ दिया है फ्रेंड्स। इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं, चेक कर लेंगे कि गल नीचे से लगी तो नहीं है, हमारी प्याज बिल्कुल नहीं लगी है मसाला। तो अब इसमें डाल देंगे आमी को। अगर आपको प्याज घुटी भी पसंद है तो आप पहले प्याज को घोट लीजिएगा, तब आमी मिक्स कीजिएगा। तो यहाँ हमें, हमारे यहाँ पसंद है साबुत प्याज, घुटी भी नहीं, तो हमने इसमें आमी को ऐड कर दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे लो फ्लेम पे फिर से पकने के लिए रख देंगे पाँच मिनट तक। लो फ्लेम पे पकाएंगे फ्रेंड्स। आप देखिए हमने इसको पका लिया है और देखिए इसने भी अच्छे से मसाला अच्छे से भुन गया है, ऑयल भी इसने छोड़ दिया है। इसका मतलब ये हमारी सब्जी बन के तैयार हो गई है फ्रेंड्स। तो देखिए हमारी आमें भी अच्छे से गली हुई हैं और प्याज भी अच्छे से गल गई है, दोनों चीज़ें एक दूसरे में मिक्स भी होने लगी हैं और बहुत टेस्टी फ्रेंड्स, देखकर मुंह में पानी आ रहा है मेरे, तो आपके भी आ रहा होगा। और खट्टी चीज़ को तो देख के आते हैं ना, तो फ्रेंड्स बहुत टेस्टी लगने वाली है फ्रेंड्स। जब आप बनाएंगे ना तो रहा नहीं जाएगा खाए बगैर, तो वैसा हाल मेरा भी हो रहा है। तो फ्रेंड्स देखिए हमारी आमी की सब्जी बन के तैयार हो गई है झटपट से। तो है ना कितनी आसान रेसिपी, और ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी लगती है। इस तरह से आप बनाते हैं तो बिल्कुल सिंपल तरीके से बहुत टेस्टी सब्जी बनती है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। हमारे बनाने का तरीका अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि हमारे आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। आप भी अपना ख्याल रखिएगा फ्रेंड्स और रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा।